candid aman, कहानियों का स्मगलर।
आर्यमन ने खोल दिया जागृति के लिए उस बंद दरवाजे को। उसके पीछे जो छिपा था उसे देखकर जागृति का आर्यमन को देखने का नजरिया पूरी तरह से बदल चुका था। इस बीच आया आर्यमन के पास एक ऐसा कॉल जिसे सुनने के बाद आर्यमन ने लिया वापसी का फैसला। आखिर कौन है वो शख्स जिसके कॉल के बाद आर्यमन ने लिया यह फैसला? आइए सुनते हैं कहानी के इस भाग में। लेकिन आपने अभी तक candid aman को अगर सब्सक्राइब यानी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारा प्यार दीजिए, कहानी को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। चलिए बढ़ते हैं कहानी में आगे की ओर। जागृति की आंखें सामने वॉल पर सजी ढेरों तस्वीरों को देखकर हैरानी से फैल चुकी थी। उस रूम में सिवाय उन तस्वीरों के और कुछ भी मौजूद नहीं था। पूरा रूम एकदम खाली था। वॉल पर इतनी सारी तस्वीरें थी कि वॉल का कोई भी हिस्सा नजर ही नहीं आ रहा था। यहां तक कि उस वॉल के रंग तक का भी अंदाजा लगाना बेहद मुश्किल था। एक एक तस्वीर खूबसूरती से वॉल पर अपनी जगह बनाए हुए थी। जागृति की नजरें जहां तक भी जा रही थी उसे सिर्फ और सिर्फ तस्वीरें ही नजर आ रही थी। उन तस्वीरों में जैसे उसकी पूरी जिंदगी जो उसने अभी तक जी थी खूबसूरती से सजी नजर आ रही थी। जागृति आगे बढ़ी और उसने वॉल पर लगी तस्वीरों को अपने हाथ से छुआ। जागृति हैरान नजरों से आर्यमन की तरफ देख रही थी और आर्यमन अपने दोनों हाथ बांधकर जागृति के नजदीक खड़ा था। आर्यमन ने जागृति से पूछा, इन तस्वीरों में तुम खुद से मिल सकती हो? तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि तुम कितनी खूबसूरत हो। इसका अंदाजा लगाने के लिए तुम्हें खुद को मेरी नजरों से देखना होगा। ये तुम्हारी जिंदगी के वो पल हैं जिन्हें जीने के बाद तुम भूल चुकी हो, लेकिन मैं इन पलों को हमेशा के लिए यादगार बनाना चाहता था। बस इसीलिए मैंने इन पलों को सहेजा था। जागृति ने आर्यमन से पूछा, लेकिन मेरी ये सभी तस्वीरें आपने कब ली? और इन्हें देखकर तो लगता है कि आपको फोटोग्राफी का शौक है। आर्यमन ने जागृति को जवाब दिया, तुम्हारी बेख्याली में ली है मैंने ये तस्वीरें, क्योंकि उस वक्त इंसान सबसे ज्यादा हसीन लगता है। And yeah, you guessed it right, I love photography. And you know what, Aryaman Malhotra की जिंदगी में इंपॉर्टेंस रखने वाली तुम दूसरी ऐसी इंसान हो। जागृति ने पलटते हुए आर्यमन के होंठों पर अपने हाथ रखते हुए उससे कहा, मुझे पता है आपकी जिंदगी में इंपॉर्टेंस रखने वाली पहली शख्स कौन है, एंड I am sure वो आपकी मॉम है। इतना कहते हुए जागृति ने आर्यमन के होंठों से अपना हाथ हटा लिया। जागृति एक बार फिर से दीवार पर लगी उन्हीं तस्वीरों की तरफ पलटी और उनमें जिए हुए अपने लम्हों में एक बार फिर से खोने लगी। जागृति के कॉलेज टाइम से लेकर उसे आर्यमन की जिंदगी में आने तक की सभी तस्वीरें वहां पर नजर आ रही थी।
आर्यमन को भरोसा नहीं था कि वो जागृति के दिल को जीत पाएगा या नहीं, लेकिन कम से कम इन तस्वीरों में तो वो जागृति को अपने करीब रख पा रहा था। आर्यमन ने जागृति के नज़दीकियों की भी काफ़ी तस्वीरें उस पर मौजूद रखी थी। जागृति बेड पर आर्यमन के बेहद नज़दीक लेटी थी और आर्यमन जागृति के साथ उन खूबसूरत नज़ारों की तस्वीर कैद कर रहा था। निवान के साथ एंजॉय करते हुए भी जागृति की कुछ तस्वीरें उस रूम में मौजूद थी। उसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे लम्हे थे जिन्हें आर्यमन ने तस्वीरों में कैद किया हुआ था। जागृति उन तस्वीरों में भी उतनी ही खूबसूरत लग रही थी जितनी वो असल में थी। आर्यमन ने उन तस्वीरों को निहारते हुए जागृति को पीछे से अपनी बाहों में घेरते हुए उसके कान में आहिस्ता से कहा, जागृति, मैंने कहा था ना, इस रूम में कदम रखने के बाद तुम्हारा मेरे प्रति नजरिया बदल जाएगा। जागृति ने आहिस्ता से सिर्फ हम में जवाब दिया। वो उन तस्वीरों में इतना खो चुकी थी कि उसका उन पलों से बाहर आने का मन ही नहीं कर रहा था। आर्यमन ने जागृति की गर्दन को नजाकत से अपने होठों से छूते हुए उसे जवाब दिया, मैं तुम्हें शायद इन पलों से कभी भी रूबरू नहीं करवाता अगर तुम जिद पर नहीं आती। आर्यमन मल्होत्रा की जिंदगी की एक और अहम इंसान से मिलने के लिए क्या तुम तैयार हो जागृति? आर्यमन ने जागृति से सवाल किया तो जागृति ने फौरन एक्साइटेड होते हुए कहा, हाँ। उसने हाँ में सर हिलाया। आर्यमन ने जागृति के हाथ को थामा और उसे अपने साथ लिए अपने कदम वहां से कुछ आगे बढ़ाए और उस रूम में बने एक और रूम की तरफ जागृति को लिए वो बढ़ चुका था। जागृति हैरानी से हर ओर अपनी नजरें दौड़ा रही थी जब उस रूम के अंदर बने एक और रूम का आर्यमन ने दरवाजा खोल दिया। आर्यमन ने जागृति को बताया, यह घर सिर्फ आस्था का नहीं बल्कि मेरी मॉम का भी फेवरेट था। मैंने अपना बचपन का टाइम यहीं बिताया था जागृति। मेरी मॉम की डेथ के बाद आस्था तो इस घर से जुड़ी हुई थी, लेकिन मैंने इस घर से अपनी नज़रें फेर ली थी। ये रूम जहां मैं तुम्हें अभी लेकर आया हूं, मेरी मॉम की ढेर सारी यादें यहाँ पर रखी हुई हैं। मॉम ने अपनी आखिरी सांसें इसी घर में ली थी। लोग अक्सर मौत के बाद जाने वाले की हर एक चीज़ को अपने आप से दूर कर देते हैं या फिर भुला देते हैं, लेकिन मेरे लिए ये बेहद मुश्किल था। मैंने अपनी मॉम से जुड़ी हर एक चीज़ को सहेजा है। मुझे नहीं पता कि लोग इस बारे में क्या सोचते होंगे और मुझे इस सब से फ़र्क भी नहीं पड़ता, लेकिन मुझे इतना पता है कि मेरी ज़िंदगी में मेरी मॉम की जगह कोई नहीं ले सकता। अपनी बात को पूरा करते हुए आर्यमन ने जागृति के सामने उस आखिरी दरवाजे को भी खोल दिया। उसने हाथ बढ़ाते हुए उस रूम की लाइट ऑन की तो जागृति को उस रूम में आर्यमन की मॉम का सामान रखा हुआ नजर आया। आर्यमन ने अपनी मॉम की यादों के सहारे जीना सीख लिया था। जागृति रूम में आर्यमन की मॉम के कपड़े, उनका सजावटी सामान, उनकी तस्वीरें और न जाने कितना कुछ आर्यमन ने उनका संभाल रखा था। अपनी मॉम की यादों को सहेज कर आर्यमन अपनी जिंदगी में आगे बढ़कर अपने नए परिवार को एक्सेप्ट कर पाया था। जागृति ने पलटते हुए आर्यमन को गले से लगाया और उससे कहा, लोग अक्सर आपके बारे में गलत सोचते हैं और मैं भी उनमें से एक हुआ करती थी। अगर मुझे उस वक्त वो पेन नहीं मिलता तो शायद हमारे बीच की ये दीवार कभी नहीं गिरती और मैं कभी इस आर्यमन से भी नहीं मिल पाती जिसे मैं आज अपनी नज़रों के सामने देख रही हूँ। ना आप आंसू बहाएंगे और ना आप कमज़ोर पड़ेंगे। आप एक रॉक की तरह अपने परिवार की सुरक्षा के लिए खड़े रहेंगे, लेकिन अंदर से आप क्या महसूस करते हैं इसे जानने के लिए और समझने के लिए आपको एक ऐसे इंसान की ज़रूरत है जो आपके नज़रिए को समझ सके, आपके स्ट्रांगनेस के पीछे आपकी वीकनेस को समझ सके, आपकी इमोशनलेस होने के पीछे भी आपके इमोशंस को समझ सके, आपके पत्थर दिल के अंदर धड़क रहे उस नर्म दिल की धड़कनों को सुन सके। और सच बताऊं, ये सब इतना आसान भी नहीं है। असल में तो आप एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स इंसान हैं, लेकिन उतने ही सिंपल और सुलझे हुए भी हैं, जिसे अब जागृति आर्यमन मल्होत्रा ने समझना शुरू कर दिया है। जागृति ने आर्यमन को अपनी दोनों बाहों में कसकर थाम लिया। आर्यमन की तो नहीं, लेकिन जागृति की आंखें इस पल नम हो चुकी थी। आर्यमन को इसका एहसास हो चुका था। उसने जागृति के सर पर हाथ फिराते हुए कहा, तो इसका मतलब है मेरी चॉइस गलत नहीं है। आर्यमन की ये बात सुनने के बाद जागृति फौरन आर्यमन से अलग हुई और उसने आर्यमन के सीने पर अपने हाथों को मारते हुए कहा, क्या मतलब है आपका? आपकी चॉइस गलत नहीं है? आपके चुनने का मतलब ये नहीं है कि मैं आपसे प्यार करने लगी हूँ। सिर्फ मैं ही आपकी चॉइस नहीं हूँ, आप भी मेरी चॉइस हो। सच में आर्यमन, हमारे रास्ते इतने आसान नहीं थे, लेकिन इन रास्तों पर चलकर हमने जो हासिल किया है वो वर्थ है आर्यमन। इस बंद दरवाजे का राज खुलने के बाद आज जागृति को ऐसा महसूस हो रहा था कि अब उसके लिए आर्यमन के बारे में कुछ भी जानना बाकी नहीं है। आर्यमन ने जागृति के गालों को चूमते हुए कहा, तुमने क्या हासिल किया है इस रिश्ते से मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने अपने लिए एक जीवन साथी, जिंदगी भर साथ निभाने के लिए निवान की मॉम और मेरे जीने की वजह हासिल की है। आर्यमन और जागृति इस समय बहुत ज़्यादा इमोशनल हो चुके थे जब इन्हें इन पलों से बाहर निकालने का काम एक कॉल ने किया। ये कॉल आर्यमन के एक खास आदमी ने की थी। आर्यमन के चेहरे के भाव एकदम से गंभीर हो चुके थे। आर्यमन ने सामने से बात कर रहे अपने आदमी से कहा, उसका ख्याल रखो, कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट उसके रूम में नहीं होना चाहिए। उसके रूम की सिक्योरिटी बढ़ाओ और एक डॉक्टर जिस पर भरोसा किया जा सके उसे रेगुलर उसका चेकअप करवाओ। मैं जल्दी वापस आ रहा हूँ, ये कहानी अब जल्दी ही खत्म होगी। आर्यमन ने इतना कहते हुए फ़ोन रखा तो जागृति सवालिया नज़रों से आर्यमन के चेहरे की तरफ देख रही थी। आर्यमन ने जागृति को बताया, you remember हमारी रिसेप्शन पार्टी वाली रात हमारे ऊपर जानलेवा हमला हुआ था? उस शख्स को होश आ चुका है। वो शख्स मेरे लिए बहुत अहम है। हमें जल्द से जल्द वापस जाना होगा। उस आदमी से सच उगलवाना बेहद ज़रूरी है।
जागृति ने फौरन आर्यमन की हाँ में हाँ मिलाई, क्योंकि असल में इस सच को जानना बेहद ज़रूरी था। उस रात आर्यमन के ऊपर किया गया हमला उसकी जान लेने की इंटेंशन से हुआ था। जो भी शख्स था उसे अच्छे से मालूम था कि आर्यमन के साथ उसकी सिक्योरिटी मौजूद नहीं है। आर्यमन आज ही वापस जाना चाहता था और जल्द से जल्द उस शख्स से मिलकर इस बात की तह तक जाना चाहता था कि आखिर इस सब के पीछे कौन है। जल्द ही दोनों अपने उन खास पलों से बाहर आए और जागृति ने पैकिंग करने की शुरुआत कर दी। फिलहाल आर्यमन निवान को दादी के पास ही रहने देने वाला था। उसने सोच लिया था कि वो पहले निर्मय के केस को निपटाएगा, उसके बाद ही वो निवान को वापस लेकर आएगा। यहाँ रहते हुए निवान को कभी ना कभी उसकी मॉम की मौत का सच पता चल ही जाएगा। इसी सच से जागृति और आर्यमन दोनों ही निवान को बचा रहे थे। आर्यमन अब सच से ज़्यादा दूर नहीं था। उसे अब यकीन हो चला था कि जल्द ही उसकी बहन की कातिल का नाम उसके सामने होगा, जिस पर उसे पूरा यकीन था कि वो और कोई नहीं बल्कि निर्मय मेहरा ही है। फिर भी इस बात से श्योर होने के लिए आर्यमन को कुछ और सबूतों की जरूरत थी। वीर के कानों तक अभी उस शख्स के होश में आने वाली बात नहीं पहुंची थी। आर्यमन और जागृति जल्दी वहां से वापस आने के लिए निकल चुके थे, जब आर्यमन के पास एक बार फिर से उसी आदमी का कॉल आया। उस आदमी ने आर्यमन से पूछा, सर, जैसा कि आपने कहा था उस आदमी ने यहां से भागने की कोशिश की थी, लेकिन फिलहाल हमने उसे बेहोश कर दिया है। आप कहें तो मैं वीर सर को इसके बारे में बता दूं? आर्यमन ने अपने उस आदमी से कहा। नहीं, वीर को इस सब के बारे में नहीं बताना है, उसको इन्वॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी सबको मैं खुद हैंडल करूंगा, मैं जल्दी वापस आ रहा हूं। सामने से बात कर रहे आदमी ने ओके कहा, जिसके बाद उसने कॉल रख दिया। जागृति ने आर्यमन से पूछा, आपने वीर को इस सबसे इन्वॉल्व होने के लिए मना क्यों कर दिया? आर्यमन ने जागृति की बात के जवाब में कहा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वीर इस समय परिधि को छोड़कर इस सब में इन्वॉल्व हो जाए। वो पहले ही बहुत सफ़र कर चुका है और अब मैं उसे और सफ़र नहीं करने दे सकता। मैं इस सब को खुद हैंडल करना चाहता हूँ। जागृति ने आर्यमन के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, मुझे आप पर पूरा भरोसा है कि आप आस्था के कातिलों तक ज़रूर पहुंचेंगे। आर्यमन के लिए इस सफ़र को तय करना बेहद मुश्किल हो रहा था। वो एक एक पल गिन गिन कर काट रहा था उस शख्स से मिलने के लिए। उसे मालूम था कि इस शख्स से सिर्फ उस इंसान का ही पता चलेगा जिसने आर्यमन के ऊपर हमला करवाया था, लेकिन ये जानना भी एक अहम कड़ी साबित हो सकता था। यही सोचते हुए आर्यमन वापस घर के रास्ते के लिए निकल चुका था। क्या सच होगा आर्यमन का शक? निर्मय मेहरा है आस्था की मौत के पीछे? जानेंगे कहानी के आगे के सफर में।